Hello everyone and a very warm welcome to SEEKHSHA. So guys, this is lecture number 9 for your industrial relations, okay? And इसके अंदर हम डिस्कस करेंगे International Labour Organization. पीडीएफ की टेंशन नहीं लेनी है, पीडीएफ का लिंक डिस्क्रिप्शन में है, वहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हो। हालांकि पीडीएफ के लिए हमने एक बहुत माइन्यूट सा कॉस्ट जो है वो सेट किया है 99 रुपीज़ का। 99 रुपीज़ में जो पिछली Industrial Relations की सीरीज़ है जो यूट्यूब पे पूरी प्लेलिस्ट बनी हुई है उसकी पीडीएफ भी है और जो नए लेक्चर्स चल रहे हैं उनकी पीडीएफ भी रहेगी, ठीक है। जस्ट टू यू नो ताकि सीरियस कैंडिडेट्स के पास पीडीएफ जाए, उसके पीछे कोई 99 रुपीज़ में कुछ ऐसा नहीं है कि इनकम जनरेशन या वैसा कुछ मोटिव उसका नहीं है, ठीक है। सो ILO को डिस्कस करेंगे दोस्तों। Let us quickly start. So ILO की बात करें, इसमें से क्वेश्चंस बहुत सारे बन सकते हैं आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, तो ध्यान से, इंपॉर्टेंट टॉपिक है, इसको अच्छे से कवर करना है। ILO सेटअप किया गया था दोस्तों 1919 के अंदर, आफ्टर फर्स्ट वर्ल्ड वॉर। ये बेसिकली फर्स्ट वर्ल्ड वॉर के जो एंड हुआ उसका एक क्रिएशन था। ट्रीटी ऑफ वर्सालिस बेसिकली जिसको बोलते हैं, वर्सालिस पीस कॉन्फ्रेंस जो कंडक्ट की गई थी, जिसके अंदर बेसिकली वर्ल्ड वॉर वन से रिलेटेड जो पेनल्टीज वगैरह थी वो भी इम्पोज की गई थी जर्मनी जैसी कंट्रीज़ के ऊपर, ठीक है। उसी पर्टिकुलर कॉन्फ्रेंस के अंदर ये International Labour Organization को भी क्रिएट किया गया था। एंड बेसिकली उस टाइम पर एक और ऑर्गेनाइजेशन बनी थी, जैसे आज की डेट में आपका यूनाइटेड नेशंस है, उस टाइम पर एक लीग ऑफ नेशंस बना था जो बेसिकली इतना ज़्यादा सक्सेसफुल नहीं हुआ और जिसको ख़त्म कर दिया गया था, क्योंकि ये डिसाइड हुआ वर्ल्ड वॉर टू जब हुआ कि यार ये तो वर्ल्ड वॉर को रोकने में कामयाब ही नहीं हुआ, तो अल्टीमेटली लीग ऑफ नेशंस को डिसॉल्व कर दिया गया था। लेकिन 1919 में लीग ऑफ नेशंस बना था और उसी का एक ऑटोनॉमस बॉडी की फॉर्म में International Labour Organization को भी फॉर्म किया गया था। क्वेश्चन डायरेक्टली पूछ लेता है कि किस पर्टिकुलर बॉडी के साथ एसोसिएटेड था, स्टार्टिंग में कब सेटअप हुआ था, ईयर पूछ लेगा, या किस कॉन्फ्रेंस के थ्रू इस्टेब्लिश हुआ था, डायरेक्टली वो पेपर के अंदर इस टाइप के क्वेश्चंस पूछ लेता है, ठीक है। ILO की अगर हम बात करें तो ILO इकलौती बॉडी, मैंने आपको बताया ना कि लीग ऑफ नेशंस खत्म हो गया या जो भी पहले की इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशंस थी वो सर्वाइव ही नहीं कर पाई सेकेंड वर्ल्ड वॉर, क्योंकि लोगों को लगा, जो इंटरनेशनल कंट्रीज थी उनको लगा कि यार ये तो कुछ काम ही नहीं कर पाई ना, इससे तो वर्ल्ड वॉर टू टला नहीं। लेकिन ILO सिर्फ एक लौती ऐसी बॉडी थी जो लीग ऑफ नेशंस के साथ एसोसिएटेड थी, जो सर्वाइव कर गई। Even after second world war इस ऑर्गेनाइजेशन को डिसॉल्व नहीं किया गया, लीग ऑफ नेशंस को डिसॉल्व कर दिया गया जो इसकी पेरेंट बॉडी थी, लेकिन ILO को डिसॉल्व नहीं किया गया, तो सेकेंड वर्ल्ड वॉर ये सब जो है सर्वाइव कर गई। और ये जैसे यूनाइटेड नेशंस की बहुत सारी स्पेशलाइज्ड एजेंसीज है ना, डब्ल्यू एच ओ वगैरह, जो जिन्होंने यूनाइटेड नेशंस के साथ एग्रीमेंट साइन किया हुआ है, ये यूनाइटेड नेशंस की पहली स्पेशलाइज्ड एजेंसी बनी। 1946 के अंदर इन्होंने एग्रीमेंट साइन किया यूनाइटेड नेशंस के साथ और ये यूनाइटेड नेशंस की पहली स्पेशलाइज्ड एजेंसी बनी। और इंडिया जो है वो मेंबर है ILO का सिंस इट्स इंसेप्शन। इंसेप्शन यानी कि 1919 से इंडिया जो है वो ILO का मेंबर है, नॉट फ्रॉम 1946। 1946 में तो वो यूएन के साथ जुड़ गया, लेकिन ILO तो 1919 में बन गया ना था ना, और इंडिया जो है वो 1919 से ही ILO का एक फुल टाइम मेंबर है, तो फाउंडिंग मेंबर के अंदर हम आते हैं, ठीक है। अब एक यूनिक फीचर है ILO का जो बाकी की आपको स्पेशलाइज्ड एजेंसीज या यूएन की बॉडीज के अंदर नहीं दिखेगा या किसी और इंटरनेशनल इंस्टीट्यूशन के अंदर नहीं दिखेगा, वो ये है कि ये एक ट्राइपेटाइट करेक्टर का है। ट्राइपेटाइट करेक्टर का मतलब क्या हो गया, यहाँ पर सरकार भी पार्टिसिपेट करेगी, यहाँ पर एम्प्लॉयर्स की भी पार्टिसिपेशन है, यहाँ पर एम्प्लॉइज की भी पार्टिसिपेशन है, तो तीनों मिलकर के बैठेंगे कॉन्फ्रेंस के अंदर। अभी जब मैं आपको दिखाऊंगा ना कि इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन की कॉन्फ्रेंस जो होती है उसमें पार्टिसिपेशन आप देखोगे कि तीनों के रिप्रेजेंटेटिव्स उसके अंदर चाहिए, वो भी हम अभी इसी लेक्चर के अंदर आगे देखेंगे, ठीक है। अब ये जो एम्स एंड ऑब्जेक्टिव्स है, देखो हर ऑर्गेनाइजेशन के कुछ ना कुछ एम्स एंड ऑब्जेक्टिव्स होते हैं, तो ILO के भी कुछ ना कुछ एम्स एंड ऑब्जेक्टिव्स हैं। तो ILO के जो एम्स और ऑब्जेक्टिव्स है ना वो इसके कॉन्स्टिट्यूशन के प्रियम्बल में लिखे हुए हैं। जैसे भारत का कॉन्स्टिट्यूशन है और हमारा एक प्रियम्बल है, प्रियम्बल में हमारे ऑब्जेक्टिव्स ही तो हैं कि भाई हमें जस्टिस लेकर के आना है, हमें इक्वालिटी लेकर के आनी है, हमें इंटेग्रिटी को एनकरेज करना है, ठीक है। वैसे ही आपके ILO के भी एम्स एंड ऑब्जेक्टिव्स उसके प्रियम्बल में लिखे हुए हैं। और एक डिक्लेरेशन है जिसको बोला जाता है डिक्लेरेशन ऑफ फिलाडेल्फिया, इसमें से क्वेश्चन पहले भी पूछ भी चुका है यूपीएससी। तो डिक्लेरेशन ऑफ, अ, फिलाडेल्फिया ये भी ILO के कॉन्स्टिट्यूशन के साथ जुड़ा हुआ है और इसके अंदर भी ILO के ऑब्जेक्टिव्स को हाईलाइट किया गया है। ओके, एंड प्रियम्बल बेसिकली जो ILO का है वो क्या बोलता है, प्रियम्बल बोलता है कि देखो भैया अगर तुमको दुनिया में शांति चाहिए और ये शांति तुम्हें शॉर्ट टर्म के लिए नहीं चाहिए, लंबे समय के लिए चाहिए, तुम चाहते हो कि शांति बनी रहे लॉन्ग टर्म के लिए, तो वो तभी हो सकता है जब दुनिया के अंदर सोशल जस्टिस तुम इंश्योर करोगे। अगर दुनिया के अंदर सोशल जस्टिस नहीं होगा तो डेफिनेटली वहां पर आप एक यूनिवर्सल और लंबे समय तक चलने वाले पीस को एश्योर नहीं कर सकते हो। तो ये बेसिकली इसके प्रियम्बल में लिखा गया है। इस टाइप के क्वेश्चंस ना यूपीएससी डायरेक्टली स्टेटमेंट में डाल देता है कि ये जो पर्टिकुलर, अ, स्टेटमेंट है universal and lasting peace can be established only if it is based upon social justice, ये कहां पर मेंशन्ड है। इस टाइप का क्वेश्चन उन्होंने EPFO के एग्जाम में पूछा था, अगेन जो यूपीएससी ने कंडक्ट किया था, ठीक है। अब फिलाडेल्फिया डिक्लेरेशन के अंदर या जो कॉन्स्टिट्यूशन का प्रियम्बल है उसके अंदर बेसिकली क्या लिखा गया है कि कुछ ऐसी चीजें हैं जिनके ऊपर अर्जेंटली काम करना पड़ेगा अगर आप चाहते हो कि एक अनरेस्ट क्रिएट ना हो। सबसे पहले तो जो आवर्स ऑफ वर्क है, जो लोगों का काम करने का समय है, उसको रेगुलेट करो, क्योंकि उस टाइम पर क्या देखा गया कि कोई काम करने का समय ही नहीं था। लेबर से लोग चौदह चौदह पंद्रह पंद्रह घंटे काम करा रहे थे बिना किसी रेस्ट के, ठीक है। तो वर्क को रेगुलेट करना है। अनएम्प्लॉयमेंट नहीं होनी चाहिए, जो 1930s के ग्रेट डिप्रेशन में देखा गया। एडिक्वेट लिविंग वेज होनी चाहिए। लोग काम तो कर रहे थे लेकिन जो उस काम के लिए उनको पैसा मिल रहा था वो एक सफिशिएंट स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग को इंश्योर नहीं कर रहा था, ठीक है। वर्कर को प्रोटेक्शन प्रोवाइड करनी है, अगर वर्कर बीमार हो जाता है, उसको कोई बीमारी हो जाती है या उसको कोई चोट लग जाती है, ठीक है, तो उसको कोई प्रोटेक्शन है, Social Security है अगर वो फ्यूचर में काम ना कर पाए। वर्कर्स के चिल्ड्रन, यंग लोग, वुमेन, इनकी प्रोटेक्शन, माइग्रेंट वर्कर्स का प्रोटेक्शन। आज भी हम इसके ऊपर बात करते हैं कि माइग्रेंट वर्कर्स कोविड के टाइम पर हमें देखने को मिला apathy of the migrant workers, ठीक है, they are living in slums, proper living conditions नहीं है, तो उसके अंदर, अ, काम करना है, उसको इंश्योर करना है, ठीक है। फ्रीडम ऑफ एसोसिएशन कि लोगों को, वर्कर्स को specially they need to associate together, trade union formation का राइट बेसिकली एक तरीके से आ गया। और वोकेशनल और टेक्निकल एजुकेशन, ताकि एक, अ, जो स्किल एबिलिटी है वो वर्कर्स के अंदर डेवलप हो सके। ओके, उसके अलावा फिलाडेल्फिया जो आपका चार्टर है, there are further points in this particular charter, ठीक है। वो क्या बोलता है, फिलाडेल्फिया चार्टर क्या बोलता है कि लेबर कोई कमोडिटी नहीं है। जैसे आप मशीनों का इस्तेमाल करते हो वैसे आप लेबर का इस्तेमाल नहीं कर सकते भाई, वो कोई चीज नहीं है, ठीक है, वो एक लिविंग पर्सन है। तो लेबर को कमोडिटी की तरह नहीं ट्रीट करेंगे। आपको लेबर को फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन प्रोवाइड करना है, अगर उनके कोई कंसर्न्स हैं तो वो एक्सप्रेस कर सकें, वो एसोसिएशन फॉर्म कर सकें टू डेवलप कलेक्टिव बार्गेनिंग, ठीक है, ताकि वो प्रोग्रेस कर सके। साथ ही साथ फिलाडेल्फिया डिक्लेरेशन ने क्या बोला कि अगर कहीं पर भी गरीबी है तो हमको ये नहीं सोचना चाहिए, अगर फॉर एग्जांपल किसी एक्स वाई जेड कंट्री में गरीबी है तो इंडिया ये ना सोचे कि यार उस कंट्री में गरीबी है अपने को क्या लेना, मरने दो। फिलाडेल्फिया डिक्लेरेशन क्या कहता है कि अगर कहीं पर भी प्रॉब्लम है ना, गरीबी की दिक्कत है ना कहीं पर भी, तो वो हर जगह के लिए प्रॉब्लम है। क्यों? क्योंकि कहीं पर भी गरीबी होगी वहां पर लोग टेररिज्म के अंदर जाएंगे, वहां पर लोग क्राइम के अंदर जाएंगे, और टेररिज्म और क्राइम कहीं ना कहीं घूम फिर के आपको इफेक्ट करेगा ही करेगा। साथ ही साथ फिलाडेल्फिया डिक्लेरेशन ने क्या बोला कि वॉर अगेंस्ट वांट बहुत जरूरी है। वॉर अगेंस्ट वांट, जो लोगों की जो बेसिक जरूरतें हैं जो पूरी नहीं हो रही, उसके खिलाफ एक कंटिन्यूअस लड़ाई लड़नी पड़ेगी और हर देश को एक साथ मिल करके इंटरनेशनल एफर्ट डालना पड़ेगा और वर्कर्स, एम्प्लॉयर्स, एम्प्लॉइज सब जो है वो आपस में रिप्रेजेंट करें एक दूसरे को, ताकि इक्वल स्टेटस के लिए काम किया जा सके, डिस्कशन हो सके कि कैसे हर किसी को इक्वल स्टेटस जो है वो प्रोवाइड किया जा सके। ओके, चलिए।
ओके जी, उसके अलावा डिक्लेरेशन ने क्या बोला, फिलाडेल्फिया डिक्लेरेशन ने, कि जो भी नेशनल एंड इंटरनेशनल पॉलिसी बने, चाहे नेशनल लेवल पे जो सरकारें पॉलिसी बना रही हैं या इंटरनेशनल पॉलिसी जो बन रही है, उसका one of the main target क्या होना चाहिए कि सोशल जस्टिस इंश्योर हो, ठीक है। एंड डिक्लेरेशन ने और क्या बात बोली कि कोई भी ह्यूमन बीइंग है, कोई फर्क नहीं पड़ता वो किस रेस का है, किस कास्ट का है, किस सेक्स का है, हर किसी के पास राइट है कि वो अपने मटेरियल वेलबींग के लिए काम कर सके, अपनी स्पिरिचुअल डेवलपमेंट के लिए काम कर सके, पूरी आजादी के साथ, पूरी डिग्निटी के साथ, और उसको इकोनॉमिक अपॉर्चुनिटीज प्रोवाइड की जाए बिना किसी इनइक्वालिटी के, ठीक है। सो ये this was also there in the ILO declaration, जो आपका फिलाडेल्फिया डिक्लेरेशन है। नेक्स्ट अब हम बात करते हैं फंक्शंस ऑफ ILO की। तो कोई भी ऑर्गेनाइजेशन कुछ ना कुछ काम तो करेगी ना, फंक्शंस तो परफॉर्म करेगी। तो ILO के तीन मेजर फंक्शन है। एक तो जो आपके इंटरनेशनल लेबर स्टैंडर्ड्स बनते हैं, कन्वेंशंस और रिकमेंडेशंस वगैरह जो होती हैं। दूसरा ये रिसर्च एंड सर्वे एंड उसके थ्रू जो भी इंफॉर्मेशन कलेक्ट करता है उस इंफॉर्मेशन को डिसेमिनेट करना है, लोगों तक पहुंचाना है, लेबर एंड इंडस्ट्रियल कंडीशन से रिलेटेड। टेक्निकल असिस्टेंस प्रोवाइड करता है ताकि जो सोशल एंड इकोनॉमिक डेवलपमेंट के प्रोग्राम्स हैं उनको अच्छे से कंडक्ट किया जा सके, तो कंट्रीज को टेक्निकल असिस्टेंस भी प्रोवाइड करेगा। अब फंक्शंस को परफॉर्म करने के लिए डेफिनेटली ऑर्गन्स चाहिए, तो ILO के प्रिंसिपल ऑर्गन्स कौन से हैं? ILO के बेसिकली तीन प्रिंसिपल ऑर्गन है। एक तो international labour conference, governing body and international labour office, ठीक है जी। और इसके अलावा रीजनल लेवल के ऊपर regional conferences, regional advisory committees, industrial committees जो है वो भी रहती हैं, जो बेसिकली कॉन्फ्रेंस और गवर्निंग बॉडी के काम को सप्लीमेंट करती हैं। जनरल कॉन्फ्रेंस की बात करें तो जनरल कॉन्फ्रेंस को साल में एक बार जरूर मिलना है और इसके अंदर हर कंट्री के मिनिमम चार डेलीगेट्स होने चाहिए, ठीक है, हर कंट्री के जो भी बेसिकली मेंबर कंट्री है। अब इन चार में से दो तो सरकारी डेलीगेट्स होंगे, एक रिप्रेजेंट करेगा एम्प्लॉयर्स को और एक रिप्रेजेंट करेगा एम्प्लॉइज को, ठीक है। दो सरकार के, एक एम्प्लॉयर का रिप्रेजेंटेटिव, एक एम्प्लॉय का, तभी तो ट्राइपार्टाइट बनेगी ना ऑर्गेनाइजेशन, ठीक है जी। ये सुप्रीम ऑर्गन है आपका जनरल कॉन्फ्रेंस जो होता है, और सारे जो भी लेजिस्लेटिव डिसीजंस है वो इसी कॉन्फ्रेंस के अंदर होंगे, ओके। और ये जनरल कॉन्फ्रेंस ही जन, गवर्निंग बॉडी को इलेक्ट करती है कि कौन मेंबर्स गवर्निंग बॉडी के अंदर जाएंगे। सारे के सारी कंट्रीज को तो गवर्निंग बॉडी के अंदर डाल नहीं सकते ना, ठीक है। ऑर्गेनाइजेशन का अगले दो साल के लिए क्या प्रोग्राम होगा ये उसको अडॉप्ट करते हैं, बजट अडॉप्ट करते हैं, इंटरनेशनल लेबर स्टैंडर्ड्स, ये जो कन्वेंशंस या रिकमेंडेशंस होती हैं वो भी इंटरनेशनल लेबर कॉन्फ्रेंस ही सेट करती है, ठीक है जी।
ओके, तो गवर्निंग बॉडी को इलेक्ट किया, बाइनियल प्रोग्राम एंड बजट, उसके बाद international labour standards and discussion का एक फोरम बेसिकली ये प्रोवाइड करती है। गवर्निंग बॉडी की बात करें तो ये बेसिकली एग्जीक्यूटिव विंग होती है, जो भी डिसीजन जनरल कॉन्फ्रेंस के अंदर होंगे उसको एग्जीक्यूट कौन करेगा, गवर्निंग बॉडी करेगी। गवर्निंग बॉडी अपना एक डायरेक्टर जनरल को चुनती है, जो डायरेक्टर जनरल ऑफ ILO जिसको हम बोलते हैं। हर सेशन का जो कॉन्फ्रेंस का एजेंडा होगा वो भी गवर्निंग बॉडी डिसाइड करती है। उसके अलावा जो भी conventions and recommendations general conference में सेट हुए हैं उनको मेंबर कंट्रीज कितना इंप्लीमेंट कर रही हैं उसके ऊपर भी एक आई गवर्निंग बॉडी रखेगी। इंटरनेशनल लेबर ऑफिस जो थर्ड प्रिंसिपल ऑर्गन है, इसका हेडक्वार्टर्स है जेनीवा में, एंड जो भी गवर्निंग बॉडी या कॉन्फ्रेंस की जो मीटिंग्स होती हैं या कॉन्फ्रेंसेज होती हैं वो सब इसी इंटरनेशनल लेबर ऑफिस के अंदर होगी। इस इंटरनेशनल लेबर ऑफिस का जो चीफ एग्जीक्यूटिव होता है यानी कि बॉस होता है वो डायरेक्टर जनरल होता है जो गवर्निंग बॉडी का होता है, ठीक है। एंड बेसिकली जो भी इंफॉर्मेशन है वो सारी की सारी इस ऑफिस के अंदर ही प्रोसेस होगी। नेक्स्ट अब हम बात करते हैं कि ILO अपने फंक्शंस को या ऑब्जेक्टिव्स को कैसे अचीव करेगा। तो जैसे कि मैंने आपको बताया उसके लिए ILO स्टैंडर्ड्स सेट करेगा। स्टैंडर्ड सेट करने के लिए कन्वेंशंस और रिकमेंडेशंस जो है वो निकाली जाती हैं और इन कन्वेंशंस और रिकमेंडेशंस को बोलते हैं इंटरनेशनल लेबर स्टैंडर्ड्स, ठीक है। और इसमें बेसिकली वेरियस जो राइट्स हैं ह्यूमन बींग्स के एट वर्क, कि वर्कर के वर्किंग कंडीशंस में क्या राइट्स होने चाहिए उनको हाईलाइट करते हैं। और इसमें कुछ बेसिक राइट्स होते हैं, ऐसे राइट्स नहीं होते कि भाई वो इस कंट्री के लिए तो ठीक है दूसरी कंट्री के लिए खराब है। बेसिक राइट्स होते हैं जो हर किसी के पास होने चाहिए, ठीक है। अब ILO के जो स्टैंडर्ड्स हैं वो बेसिकली पांच कैटेगरी, जो वेरियस स्टैंडर्ड्स ILO फॉर्म करता है उसको पांच कैटेगरी में आप डिवाइड कर सकते हो। एक तो एसोसिएशन से रिलेटेड ट्रेड यूनियन वगैरह फॉर्मेशन, दूसरा वर्कर्स का कलेक्टिव बार्गेनिंग का राइट, तीसरा फोर्स्ड एंड कंपल्सरी लेबर को पूरी पूरी तरीके से एलिमिनेट करना, चौथा चाइल्ड लेबर को पूरे तरीके से हटाना, और पांचवा किसी भी तरह की डिस्क्रिमिनेशन नहीं होनी चाहिए एम्प्लॉयमेंट में। तो ज्यादातर जितने ILO के कन्वेंशंस एंड रिकमेंडेशंस हैं वो इन पांच की कैटेगरी के अंदर ही आएंगे। अब कन्वेंशन क्या होता है? कन्वेंशन बेसिकली एक ट्रीटी होती है और अगर कन्वेंशन को एक कंट्री रेटिफाई कर देती है, फॉर एग्जांपल कोई एक्स वाई जेड कन्वेंशन है उसको इंडिया रेटिफाई कर देती है, तो फिर वो एक तरीके से इंटरनेशनल ऑब्लिगेशन बन जाएगी इंडिया के ऊपर कि उसको वो कन्वेंशन को फुलफिल करना ही पड़ेगा। रिकमेंडेशन दूसरी तरफ कोई ऐसी ऑब्लिगेशन नहीं क्रिएट करती। रिकमेंडेशन क्या होगा कि मैंने आपको सलाह दे दी कि आप ऐसा कर सकते हो, ठीक है, अब वो मेरे ऊपर है कि मैं उसको करूं या ना करूं। अब एक बड़ा इंपॉर्टेंट जो प्रोविजन है जो ये ILO डालता है कंट्रीज के ऊपर वो क्या है। अब फॉर एग्जांपल कोई भी कन्वेंशन ILO की जनरल कॉन्फ्रेंस में डिस्कस हुई, अब इंडिया नहीं चाहता कि उसको वो रेटिफाई करे, भारत सरकार सोचती है कि नहीं हमको नहीं इसको रेटिफाई करना, तो फिर भी ILO क्या बोलता है, ILO बोलता है कि जो भी कंट्रीज ये कन्वेंशन है ना, उनको ये कन्वेंशन अपनी नेशनल, स्टेट या प्रोविंशियल अथॉरिटी, जैसे इंडिया के केस में क्या हो गया पार्लियामेंट, कि ये कन्वेंशन तुम अपनी पार्लियामेंट के पास लेकर के जाओ, अपनी पार्लियामेंट में इसको रखो और फिर पार्लियामेंट डिसाइड करे कि वो इसको पास करना चाहती है या नहीं करना चाहती, ठीक है। तो 18 महीने के अंदर अंदर जब ILO की मीटिंग के अंदर वो कन्वेंशन आ जाएगी, उसके बाद 18 महीने के अंदर अंदर सरकार को उस कन्वेंशन को एक बार पार्लियामेंट में लेकर के जाना पड़ेगा और फिर पार्लियामेंट डिसाइड करेगी कि उसको वो अडॉप्ट करना है या नहीं करना है। ये एक लिमिटेशन ILO के हर मेंबर के ऊपर है, ठीक है जी। चलो आगे बढ़ते हैं। अब ये कन्वेंशंस एंड रिकमेंडेशंस जो हैं इनको टुगेदर और क्या बोला जाता है, international labour standards and international labour code. Now there is a person called Wilfred Jenks, ये बोलते हैं कि ये जो इंटरनेशनल लेबर कोड है ना, जो बेसिकली रिकमेंडेशन और कन्वेंशंस है ILO के, ये बेसिकली एक तरह के सोशल जस्टिस के पॉइंट ऑफ व्यू से एक लॉ है पूरे का पूरा, ठीक है। क्या बोलते हैं इसको, corpus juris, that it is a body of law for social justice, ठीक है। बहुत इंपॉर्टेंट एक बॉडी ऑफ लॉ है सोशल जस्टिस के लिए। अब नेक्स्ट अब हम बात कर लेते हैं very briefly ILO and India की। तो एक पॉइंट तो मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूं कि इंडिया फाउंडर मेंबर है ILO का, और जब से ILO बना है तब से इंडिया उसमें डेलिबरेटली पार्टिसिपेट कर रहा है। ILO में टोटल अराउंड 190 कन्वेंशंस है, इसमें से इंडिया 47 कन्वेंशंस को रेटिफाई कर चुका है, ठीक है। एंड जो कन्वेंशंस रेटिफाई हो चुकी हैं इंडिया ने उसको अपने कानून के अंदर भी लागू कर दिया है। एंड इनफैक्ट जो कन्वेंशंस हमने रेटिफाई नहीं की हैं वो हमने यूज, अब दो हमने उसको रेटिफाई नहीं किया है ताकि हमारे ऊपर एक कंपल्शन ना बन जाए, एक इंटरनेशनल ऑब्लिगेशन ना बन जाए, इसीलिए हमने उनको रेटिफाई नहीं किया है। लेकिन कहीं ना कहीं उस, उसको यूज करके हमने अपने लॉ के अंदर चेंजेस जरूर लेकर के आए हैं फॉर द बेटरमेंट। ILO की अगर हम बात करें तो इंडिया के अंदर जो लेबर मूवमेंट स्टार्ट हुई ड्यूरिंग द ब्रिटिशर्स, उसका श्रेय भी ILO को जाता है। ILO के इन्फ्लुएंस से ही इंडिया के अंदर all India trade union Congress का ओरिजिन हुआ सेम टाइम पर, ठीक है। उसके अलावा इंडिया की जो कमिटमेंट है ILO की तरफ वो रिफ्लेक्ट होती है। इंडिया देखो अपने वेरियस लॉज में कंटिन्यूअसली एनकरेज करता है कलेक्टिव बार्गेनिंग को, ट्रेड यूनियन मूवमेंट को, गवर्नमेंट पार्टिसिपेशन को। तो ट्राइपार्टाइट सिस्टम जो ILO एनकरेज कर रहा है वही सरकार यहां पर हिंदुस्तान में एनकरेज कर रही है। सिमिलरली ILO के प्रियम्बल और फिलाडेल्फिया करेक्टर के अंदर, चार्टर के अंदर जो प्रोविजंस हैं, जो ऑब्जेक्टिव सेट हैं, वो कहीं ना कहीं ऑब्जेक्टिव्स रिफ्लेक्ट हो जाते हैं इंडिया के फंडामेंटल राइट्स और directive principles of state policy के अंदर। तो हमारे ऊपर तो ILO का बहुत अच्छा खासा इन्फ्लुएंस है, ठीक है। सो रिलेशनशिप अच्छा है। अच्छा, अब जो कन्वेंशंस इंडिया ने साइन किए हुए हैं वो हम डिस्कस करेंगे in the upcoming lectures. Alright, All right guys, so this was all about ILO. We have done it very quickly and the idea was also to do it very quickly, but still अगर कोई डाउट हो कमेंट करो, व्हाट्सएप करो, मेल करो, टेलीग्राम का लिंक डिस्क्रिप्शन में है, वहां पर पूछ लो। Okay, now will see you in the next class. अब आपको बस एक काम करना है, चैनल को सब्सक्राइब करना है। A lot of content is going to come and stay connected. Take care.